सब्सक्राइब करें मेरे चैनल my DIY hub को और मेरे लेटेस्ट वीडियो अपडेट्स के लिए इस बेल आइकन पर क्लिक करें।
Hey guys, welcome back to my channel. आज के वीडियो में मैं दिखाने वाली हूँ कि कैसे आप घर पे आसानी से skin whitening lemon serum बना सकते हैं। ये सीरम बहुत ही यूज़फुल है। मॉनसून्स में जब वेदर काफ़ी ह्यूमिड हो जाता है तो हमारी स्किन भी चिपचिपी हो जाती है। इस वक्त पे अगर आप ये सीरम यूज़ करेंगे ओवरनाइट तो आपकी स्किन बिल्कुल रेडिएंट और ग्लोइंग दिखने लगेगी। साथ ही साथ ये स्किन वाइटनिंग के लिए सबसे ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा क्योंकि इसमें लेमन है जो एक नेचुरल ब्लीचिंग एजेंट है, और अगर आपकी स्किन ऑयली है तो बहुत अच्छा है ये आपके स्किन के लिए। इस सीरम को बनाने के लिए सबसे पहले मैंने लिया है पतंजलि का सौंदर्य Aloe Vera Gel. आप चाहें तो रेगुलर Aloe Vera Gel पतंजलि का यूज़ कर सकते हैं या जो भी Aloe Vera Gel आपके पास हो वो यूज़ करें। अगर आपके पास ये नहीं है तो आप क्यूकम्बर या लेमन जेल भी यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट मैंने लिया है विटामिन ई का तेल। आप विटामिन ई के कैप्सूल फोड़ के भी उसके ऑयल निकाल के यूज़ कर सकते हैं या फिर आप ग्लिसरीन का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। मेरा नेक्स्ट इंग्रेडिएंट है नींबू का रस यानी कि लेमन जूस। ये मेन इंग्रेडिएंट है सीरम के लिए। इसे सीरम थोड़ा लिक्विड कंसिस्टेंसी का होगा पर घबराइएगा नहीं, वो वैसा ही बनना चाहिए। लास्ट में मैं यूज़ कर रही हूँ Lemon Essential Oil. ये Lemon Serum है इसीलिए मैं Lemon Essential Oil यूज़ कर रही हूँ। ये एक प्रिजर्वेटिव की तरह एक्ट करेगा और आपको इसे रेफ्रिजरेटर में स्टोर करने की ज़रूरत नहीं होगी। और फिर आ, मैंने कंटेनर ले लिया है एक साफ़ करके छोटी सी डिब्बी जिसमें मैं सीरम को स्टोर करने वाली हूँ। सीरम को बनाने के लिए सबसे पहले एक साफ़ कटोरी लिया है मैंने और उसमें मैं दो बड़े चम्मच कम से कम Aloe Vera Gel डाल दूंगी। आप जो भी इस्तेमाल कर रहे हैं वो दो बड़े चम्मच आपको डालना है। इसके बाद हमें डालना है एक बड़ा चम्मच लेमन जूस यानी नींबू का रस और अच्छे से मिक्स कर लेंगे हम दोनों चीज़ों को। आप देखेंगे कि ये कंसिस्टेंसी इसकी थोड़ी लिक्विड ही हो गई है बट वो ठीक है, that is what we want exactly. Next मैंने डाल दिया इसमें आधा चम्मच विटामिन ई का तेल। आप इसके जगह पे ग्लिसरीन का भी यूज़ कर सकते हैं। और लास्ट में मैंने इसमें डाला है सात से आठ बूंदे Lemon Essential Oil के और मिला लिया है सारी चीज़ों को। अब मैंने वो क्लीन कंटेनर लिया है स्टोर करने के लिए, छोटी सी डिब्बी, और उसमें मैं ट्रांसफ़र कर दूँगी। इस वाइटनिंग सीरम को आपको रात में यूज़ करना है प्रेफरेबली, क्योंकि उस टाइम पे कोई भी चीज़ ज़्यादा इफ़ेक्टिव होता है और ओवरनाइट आपको छोड़ना है ये सीरम और आपको बहुत जल्दी रिजल्ट्स देखने को मिलेंगे।
जिनकी स्किन ऑयली नहीं है लेकिन मानसून्स के टाइम चिपचिपी हो जाती है, वो भी यूज़ कर सकते हैं इस सीरम को। और जिनकी स्किन ऑयली है वो तो बाय डिफ़ॉल्ट यूज़ कर ही सकते हैं, उनके लिए बेस्ट है। और जिनकी स्किन ड्राई है वो रोज़ वाटर डालें इंस्टेड ऑफ लेमन जूस और Vitamin E Oil की मात्रा बढ़ा दें। अब मैं आपको इसके एप्लीकेशन के बारे में बता देती हूँ। आपको अपनी क्लीन फेस पे ध्यान रखिए, आपको अपना फेस साफ़ करना है पहले, उसके बाद एक कॉटन बॉल डिप करें सीरम में और उसे अपने पूरे चेहरे और गले पे अप्लाई करें। इसी तरह से जैसे मैं अपने हाथ पे डेमोन्स्ट्रेट करके दिखा रही हूँ। और उसके बाद आपको इसे ऐसे ही छोड़ देना है ओवरनाइट, आप ऐसे ही सो जाएं और सुबह उठ के आप अपने फेस को गुनगुने गर्म पानी या रेगुलर वाटर से धो सकते हैं। आज के लिए इतना ही। Thanks for watching guys. अगर आपको मेरे वीडियोस अच्छे लगते हैं प्लीज़ इन्हें लाइक और शेयर करें और मेरे फेसबुक पेज को भी ज़रूर लाइक करें। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Bye guys.